शर्मनाग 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 तीन बार शर्मनाग क्योंकि जिस टीम की इतनी ताकत की बात होती है जिस टीम के पास जोस बटला यससवी जैसवाल संजू पडिकल हेटमार जैसे जोरूर जैसे बल्लेबाज है वो टीम केवल 69 रनों पर उल्टीम आउट हो जाती है समझ में बात नहीं आती हैरान हो गया हूँ इस राजिस्थान की हार को देखकर परिशान हो गया है मेरा मन कि आखिर राजिस्थान को हो क्या गया यह जीतावा मैच हार कैसे गई अपने घर में इतनी बुरी बेज़ती राजिस्थान ने कैसे करवा ली आखिर कहां गई राजिस्थान के साथ कुछ गलत हुआ है ये तमाम तरीके के सवाल इसलिए खड़े हो रहे हैं क्योंकि ये हार राजिस्थान की पच नहीं रही ये दिल को हजम नहीं हो रही है एक इतनी मजबूत टीम जो सबसे घातक मानी जाती है आखिर वो उनसे ट्रनों पर ओल्टीम आउट कैसे हो जा में वो भी उन खिलारियों के सामने जिनको ज्यादा मौका ही नहीं मिला है ऐसी टीम के सामने आप ओल आउट हो रहे हैं तो जाहिर तोर पर सवाल खड़े होते हैं राजिस्थान की ये हार कह सकते हैं कि राजिस्थान की इस हार के साथ ही राजिस्थान बाहर हो गई है तेर सबसे बड़ा सवाल है तो इसमें सबसे बड़ा सवाल जो हो सबसे पहले तो ट्रेंट बोल्ट को लेकर खड़ा होता है कि जब आपके पास एक पावर प्ले में सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाला गेंदबाज मुझूद था आप ने उसको नहीं खिलाया आप ने उसको बाहर क्यों कर दिया यह चीज़ें बेवी समस्य पर हैं आप ट्रेंट बोल्ट को क्यों नहीं खिला रहे हैं क्यों संजू सैंसन ने 2023 में तीन मैचों में ट्रेंट बोल्ट को बाहर रखा क्या वास्तम में राजिस्थान बिक चुकी है क्या वास्तम में राजिस्थान इस 2023 में फिक्सिंग कर चुकी है यह बहुत बड़े सवाल खड़े हो रहे हैं जिस तरीके से राजिस्थान को हार मिली है यह पच नहीं रही क्रिकेट फैंस परिशान है उनसे ट्रणों पर कैसे एक टीम अउला उट हो सकती है वो भी अपने घर में दूसरा सबसे बड़ी वज़ा इस अश्विन के और चहल की धारदार गेंदबाजी कहांगे उनके विकेट कैसे समझ में बात नहीं आ रही है क्यों यह दोनों फेल हो गए और क्यों ब्रैस्वेल जैसा नया गेंदबाज आके विकेट चटका देता है यह चीज़ें समझ से पर हैं हैरान होती है अश्विन और चहल जैसे गेंदबाज क्यों एक भी विकेट नहीं ले पाई यह सबसे बड़ा दूसरा उपरी क्रम के बनेबाज आप जैसवाल की बात कर लीजे जो बनेबाज सबसे घातक फोम में वो आते ही आउट हो जाता है दूसरी गेंद पर बतलर जैसा बनेबाज जो सबसे बहतर पराज बनेबाज माना जाता है वह मतलब कुल मिलाकर बात यह है कि राजिस्थान के 10 10-16 खिलारी ओ .. केवल दो खिलारी दाही का आकड़ा पार कर पाए बाकी खिलारी सब आते गए, जाते गए, आते गए, जाते गए और राजिस्थान की लुटिया को डुबोते चले गए यह शर्मनाक हार है यह हार राजिस्थान भूल नहीं पाएगी बेशक आप अपने दामन से इस हार का दाग छुटाने की कोशिश करिएगा लेकिर राजिस्थान वालो आपकी बेजज़ती हो गई आपके घर में तीन बार बेज़ती, दो मैच पहले आप अपने घर में हारे, तीसरा मैच फिर हार गई आपकी बहुत गंदी बेज़ती 2023 में हुई है, इतनी गंदी बेज़ती 2023 में किसी टीम की नहीं हुई जितनी आपकी अपने घर में हुई है, तो इसलिए राजिस्थान की इस हार की जिम्मेदार कोई एक खिलारी नहीं है पूरी टीम इस हार की जिम्मेदार है सबसे बड़ा जिम्मेदार कप्तान संजू सैमसन को मैं मानता हूँ जब मुश्किल वक्त था आप बल्लेबाजी क्यों नहीं कर पाए क्यों अनाप सनाप शोट खेल कर सारे खिलारी आउट होकर जा रहे थे जो खिलारीों को जिम्मेदारी नहीं समझ में आई जो खिलारीों ने गलत शोट चैलन करके अपने विकेट गवाई तो पूरी टीम जिम्मेदार है किसी एक खिलारी को जिम्मेदारी नहीं देनी चाहिए यह पूरी तीम जिम्मेदार है और सबसे बड़ा जिम्मेदार कप्तान संजू सैमसन है आपका रारिस्थान की इसहार को लेकर क्या कहना है कमेंट करके बताईएगा आप सबसे बड़ा जिम्मेदार किसे मानते हैं ये भी बताईएगा वीडियो चल लगे और क्या आपको